Hello students, welcome back. आज हम चैप्टर डिस्कस करने वाले हैं chapter third synthetic fibre and the plastic. इस चैप्टर में सिंथेटिक फाइबर और प्लास्टिक, यानी जो लास्ट ईयर आपने क्लास सेवेंथ यानी आपने फाइबर चैप्टर डिस्कस किया था, उसमें आपका नेचुरल फाइबर के बारे में डिस्कस किया गया था। और क्लास एट्थ में आपके पास जो चैप्टर है चैप्टर थर्ड, उसमें सिंथेटिक फाइबर को डिस्कस किया गया है। ओके, अगर फाइबर की बात करें तो फाइबर कैसा होता है? Fibre is thin thread like strand होता है, जिसको वॉविन करके फैब्रिक में कन्वर्ट कर दिया जाता है। ठीक है, और फैब्रिक क्या है? एक क्लॉथ होता है जिससे आपका ड्रेस मटेरियल आपका बनता है। ठीक है, इतना हमें पता है। और जैसे आपने नाम भी सुने होंगे, सिल्क हो गया, ठीक है, आपका कॉटन हो गया, लिनन हो गया, काफ़ी सारे नाम हैं ये आपके फाइबर में आते हैं। अब इनको कैसे बोला जाएगा कि सिंथेटिक फाइबर है और ये आपका नेचुरल फाइबर है? सिंपल, नेचुरल फाइबर का जो सोर्स होता है वो बेसिकली प्लांट और एनिमल होता है। ठीक है, जो प्लांट और एनिमल से हमें ऑब्टेन हो रहा है that's called the natural fibre. Like cotton हो गया, जैसे बताया अभी आपको, सिल्क कॉटन हो गया, क्वायर हो गया, ये आपके प्लांट से ऑब्टेन होते हैं। अगर हम बात करें वुल और सिल्क की, तो ये बेसिकली आपके एनिमल से ऑब्टेन होते हैं। ठीक है, और इसके बाद आता है आपका synthetic fibre. Synthetic fibre is a man made fibre जो हमें केमिकल से मिलके आपका बना होता है। ठीक है, तो हम इसी पे फोकस करना है आपका सिंथेटिक फाइबर पे। Synthetic fibre, name again the man made the fibre, they are made from the chemicals. और जो केमिकल्स की जो क्वालिटी होती है और जो प्रॉपर्टीज होती है वो सिंथेटिक फाइबर के उस पर डिपेंड करती है। ठीक है, अगर हम बात करें quality property of the synthetic fibre किस पे डिपेंड करती है? आपकी केमिकल्स पे डिपेंड करती है कि कितने प्रपोर्शंस में आपका केमिकल को आपका मिक्स किया जाए और हमें डिज़ायर्ड आपका सिंथेटिक फाइबर ऑब्टेन हो। ठीक है, तो इस रेशो की वजह से आपके सिंथेटिक फाइबर काफ़ी सारी वैरायटी में मिलते हैं। ठीक है, जैसे रोयन हो गया, नायलॉन हो गया, पॉलिस्टर हो गया, एक्रेलिक हो गया, example of the synthetic fibre. ठीक है, ये सारे जो एग्जाम्पल हैं ये सिंथेटिक फाइबर के एग्जाम्पल हैं। ठीक, अगर हम सिंथेटिक फाइबर की बात करते हैं तो सिंथेटिक फाइबर इस टाइप ऑफ ए प्लास्टिक, ठीक है, और ये आपके एक पॉलीमर होता है। ठीक है, पॉलीमर, पॉली मीन्स होता है बहुत सारे और मोनो मीन्स होता है एक।
तो अगर हम इन सिंथेटिक फाइबर को Monomers और Ploymers में डिवाइड करें तो हम बोल सकते हैं कि जो प्लास्टिक होती है it's made of the units, unit से मिलके बनी होती है। अगर आपके एक सिंगल यूनिट से मिलके बना होगा, ठीक है, स्ट्रक्चर, तो उसको हम क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे मोनोमर, ठीक है। और मोनो का मीन्स होता है सिंगल और मर का मीन्स होता है यूनिट, यानी मोनोमर का मीन्स हो गया एक सिंगल यूनिट। अगर यही सब्सटेंस एक बहुत सारी यूनिट से मिलके बना होगा तो उन्हें क्या बोलेंगे हम, इनको बोलेंगे पॉलीमर्स। पॉली मीन्स मैनी और यूनिट्स और मर मीन्स यूनिट, बहुत सारी यूनिट। तो बेसिकली जो पॉलीमर्स होते हैं ये काफ़ी बड़ी चैन होती है, ठीक है, ये काफ़ी बड़ी चैन होती है। आप इसको ऐसे समझ सकते हैं एग्जाम्पल से। Monomer is like a bead, एक बीट होता है, बीट मीन्स मोती, और मोतियों की माला क्या कहला गई आपकी नेकलेस। तो नेकलेस क्या हो गया आपका पॉलीमर, और एक सिंगल बीट क्या हो गया आपके पास एक मोनोमर, ठीक है। और ये जो पॉलीमर्स हो सकते होते हैं, जरूरी नहीं कि सारे पॉलीमर सिंथेटिक हों, ठीक है। ये पॉलीमर्स होंगे वो आपके नेचुरल भी हो सकते हैं और आपके सिंथेटिक भी हो सकते हैं, ठीक है। तो that means कि आपका सिंथेटिक फाइबर ही में ही आपका जो फाइबर होंगे वो पॉलीमर से होते हैं, और पॉलीमर बेसिकली आपके नेचुरल भी हो सकता है और सिंथेटिक भी हो सकता है। ओके, नेक्स्ट मूव कर। फिर आता है आपका नेचुरल पॉलीमर्स और नेचुरल Monomers. जो ग्लूकोज है, ठीक है, ग्लूकोज क्या है, एक आपके एक नेचुरल Monomers होता है और जिसका फॉर्मूला आपको पता होता है कि आपका C six H twelve O six होता है, और ये एक सिंगल यूनिट को प्रेजेंट करता है ग्लूकोज शुगर को, ठीक है। और जो सुक्रोज होता है वो आप एक नेचुरल पॉलीमर्स होता है ऑफ ग्लूकोज, इसका फॉर्मूला होता है आपके पास C twelve H twenty two O eleven, ठीक है, एन। और एन जो डिनोट करता है नंबर ऑफ यूनिट को डिनोट करता है या नंबर ऑफ मॉलिक्यूल को डिनोट करता है इस पर्टिकुलर आपके ग्रुप में, ठीक है। अगर हम बात करें Monomers, जो आपका सिंथेटिक पॉलीमर्स भी हम बोल सकते हैं ऑब्वियसली कब, जब वो मैनमेड होगा तो प्लास्टिक हो गया, नाइलॉन हो गया, पॉलिस्टर हो गया, it's called the synthetic polymers, ठीक है। और जितने भी आपके पास ये पॉलीमर्स होंगे, ठीक है, पॉलीमर्स बेसिकली जो उनका मेन कंपाउंड होता है वो कार्बन होता है, ठीक है, कार्बन। और कार्बन की चैन ही लिंक कर करके हम इसको लॉन्ग चैन में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो जितने भी ऑलमोस्ट जितने भी आपके Monomers हैं उनको कंबाइन करके बना दीजिए, क्या बन जाएंगे वो एक सिंथेटिक पॉलीमर्स बन जाएंगे। जैसे आपको पहले बताया था कि एक बीड्स होता है और बीड्स की चैन में क्या बन जाता है, वो आपका नेकलेस बन जाता है। तो ठीक है, सेम यहाँ पे जो नेकलेस है it's called the polymer, वो क्या कहलाता है आपका पॉलीमर। और बेसिकली किसके कंपाउंड होंगे, सारे के सारे कार्बन के, ठीक है। तो एक बात याद रखिएगा, जितने भी आपके पास ये कंपाउंड हैं वो सब कार्बन के ही मेन कंपाउंड है। इनका जो मेन है आपका जो बोल सकते हैं आपका एलिमेंट, वो क्या होगा आपका कार्बन ही होगा।
एक एग्जाम्पल है इसमें ethylene. Ethylene gas is monomer, ठीक है, मोनोमर होती है, मोनोमर का एक सिंगल यूनिट, यानी जो एथिलीन है वो एक अपना आप की सिंगल यूनिट है। इसका फॉर्मूला होता है C two H two, sorry C sorry C two H four. अब सी टू एच फोर यहाँ पे मेन क्या हो गया, कार्बन हो गया, तो यानी कार्बन की जो चेंज बनाएंगे हम उसको क्या बोलेंगे, पॉलीमराइज, पॉलीमराइज। इसको बना देंगे हम पॉलीएथिलीन। इसको एथिलीन, ये बन जाएगा आपका पॉलीएथिलीन, जो एक तरह की प्लास्टिक होती है जो हम नॉर्मल यूज करते हैं, ठीक है। अगर फॉर्मूला की बात करें तो फॉर्मूला था सी टू एच फोर, तो that means C H two C H two, फिर अगेन चेंज फॉर्मेशन होने लगा C H two C H two, number of N, N जितने ज़्यादा होंगे उतना ही उसको बोला जाएगा पॉली, ठीक है। तो शॉर्ट फॉर्म बोल देते हैं पॉली, तो it's called the polyethylene. एक नायलॉन पॉलीमर होता है जिसको पॉलीएमाइड बोलते हैं, ठीक है, नायलॉन भी एक पॉलीमर है, ठीक है। इसका फॉर्मूला होता है एमाइड ग्रुप से होता है, ये इसका फॉर्मूला होता है, ठीक है, इसका पॉलीएमाइड। अब ये जो फॉर्मूले हैं आपके, ये कैसे लिंकअप होते हैं ये डिपेंड करता है कि हमारे पास जो चैन है वो कैसी चैन है, ठीक है। तो नेक्स्ट मूव करते हैं, ठीक है। जैसे आपको बता चुके हैं कि आपका ये नायलॉन पॉलीमर कैसा है, आपका ये पॉलीएमाइड है, ठीक है, और ये एमाइड ग्रुप के एक प्रॉपर्टीज़ है। तो बेसिकली इनको हम काफ़ी तरीके से जोड़ सकते हैं। तो एक तरीका है आपका फॉर्मिंग ए लॉन्ग चेन, इसको बोलते हैं लीनियर पॉलीमर, ठीक है, इसको बोल सकते हैं आपका एक लीनियर पॉलीमर। तो forming a cross link arrangement, तो क्रॉस लिंक पॉलीमर हो गया। मोनोमर यानी सीधा सीधा जुड़ते जा रहे हैं, ठीक है, एक जुड़ रहा फिर एक जुड़ा फिर एक जुड़ा, ये बन गया आपका एक सिंगल यूनिट में फॉर्मेशन हो गया। इसी को हमने क्रॉस कर दिया ऊपर नीचे, तो इसको बोला जाता है लूज लिंक, ठीक है, लूज लिंक। अब इसी को थोड़ा हमने इस फॉर्मेशन में ऐड कर दिया तो ये बन जाता है हैवी क्रॉस लिंक। तो हम डिपेंड करता है कि हम कैसे इसको ऐड करते जा रहे हैं, ठीक है। तो ये सब किस पे डिपेंड करता है, ये कार्बन की प्रॉपर्टीज़ पे डिपेंड करता है कि कार्बन कैसे इसको अरेंज कर रहा है, ठीक है। इसको it's like a beads of string, ये आपके स्ट्रिंग में एक बीट्स पड़े हैं, ठीक है, ये एक मोनोमर है और ये कैसे बन गया, एक पॉली बन गया आपका, एक ये मोनोमर है, ठीक है, एक मोनोमर, फिर अगेन फिर अगेन, फिर क्या कर दिया, एक पूरी चैन बना दी गई है। ये क्या बन जाएगा, एक नेकलेस टाइप का। यानी नेकलेस क्यों बोल रहा हूँ मैं इसे, इसलिए बोला गया है कि मैंने इस मोनोमर को एक बीट्स मान लिया है और बीट्स एक चैन फॉर्म में कर, कर, आ, कन्वर्ट करते हैं तो क्या बन जाता है, वो आपका एक नेकलेस बन जाता है। तो पूरी कैसे हो जाएगा, ये स्ट्रिंग बन जाएगी आपकी, ठीक है। ऐसे ही आपका क्रॉस लिंक है, ऐसे ही आपका हैवी क्रॉस लिंक है। आज के वीडियो में हमने पॉलीमर्स और आपका Monomers पे फोकस किया, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक पे डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।